व्यज्यानिक महत्व बाइसफल श्री महाशिवरात्री का व्यज्यानिक महत्व महाशिवरात्री हिंदू का एक महत्व पूनपर्व हैं जिसे फाल गुनमाह की कृष्णन पक्ष की तेरस चतुरदशी को हर वर्ष मनाया जाता है अंग्रेजी कलेंडर के अनुसार यह तिथी प्रत्यक वर्ष फरवरी अथवामाज परती है डंडा ऐसा माना जाता है कि स्रिष्टी के आरंभ में इसी दिन मध्यरात्री को भगवान भोलेनात कालेश्वर के रूप में प्रकट हुए थे महाकालेश्वर भगवान शिव की वह शक्ती है जो स्रिष्टी का समापन करती है महादेव शिव जब तांडवन रित्य करते हैं तो पूरा ब्रहम्मांद विखडिन्थ होने लगता है इसलिए इसे महाशिवरात्री की कालरात्री भी कहा गया है भगवान शिव की वेश भूशा भी हिंदू के अन्यदेवी देवताओं से अलग होती है श्री महादेव अपने शरीर पर चिता की भस्म लगाते हैं गले में रुद्राक्ष धारन करते हैं और नंदी बैल की सवारी करते हैं भूत पेतन शाचर उनके अनुचर माने जाते ह हैं ऐसा विभत्स रूप धारन करने के उपरांत भी उन्हें मंगलकारी माना जाता है जो अपने भक्त की पल भर की उपासना से ही प्रसन्न हो जाते हैं और उसकी मदद करने के लिए दोड़े चले आते हैं इसलिए उन्हें आशुतोष भी कहा गया है भगवान शंकर अपन कारिद्वार में हो रहे कुम्भ मेले पर शाहिस्नान इसी दिन शुरू हुआ था और प्रयाग में माग मैले और कुम्भ मेले का समापन महाशिवरात्री के स्नान के बाद ही होता है डंडा महाशिवरात्री के दिन से ही होली पर्म की शुरूआत हो जाती है महादेव को पूजा उत्सव को मनाने के भिन भिन तरीके हैं लेकिन सामाने रूप से शिव पूजा में भांग धतूरा गांजा और बेल ही चड़ाया जाता है। जहां भीजी और्तिलिंग हैं वहां पर भसमार्ती, रुद्राभिशेक और जलाभिशेक कर भगवान शिव का पूजन किया जाता है। ऐसी मानिता है कि महाशिवरात्री के दिन ही शंकर जी का विवाह माता पार्वती जी से हुआ था, उनकी बरात निकली थी। इसका महत्व और भी बढ़ जाता है क्योंकि महाशिवरात्री का पर्वस्वयं परम्पिता परमात्मा के सृष्टी परवतरित होने की याद दिलाता है। की चतुरदशी को ही महाशिवरात्री कहा गया है डंडा उप्रोक्त कत्नों को डाशू नियभरत राज सिंग जो महानिदेशक स्कूल अफ मैनेजमेंट साइन्स एजवाध्यक्ष वैदिक विज्ञानंकेंद्र लखनव है। बताते हैं कि यदी से विज्ञान के दृष्टी कोन से परखे तो शिवलिंगे कैनजी का पिंद है जो गोल्व लम्व वृत्तकार वसकुल पीठम पर सभी शिव मंदिरों में स्थापित होता है। वह ब्रहमान्दी अशक्ति को शूखता है डंडा रुद्राबिशेक, जलाबिशेक, भसमार्ती, भांग धतूरा गांजा और बेल पत्र चड़ा कर पूजा और चना कर भक्तुस्षक्ति शाली उर्जा को अपने में ग्रहन करता है डंडा इसके द्वारा मन्व विचारों म शुद्ध तवशारिरिक रोग व्यादियों के कश्ट का निवारन होना स्वाभाविक है डंडा इसी दिन के पश्चात सूरे उत्तरायन में अग्रसर हो जाता है और ग्रीश मरितू का आगमन भी शुरू हो जाता है और मनुश्य मात्र अपने में गर्मी से वचावेतू व कितना कुशिव के एक तंत्र में लाना ही महाशिवरात्री का संदेश है से भी होती है डंडा वैदिक शिव पूजन विधी भगवान शंकर की पूजा के समय शुद्ध आसन पर बैठकर पहले आचमन करें यग्योप वितधारन कर शरी शुद्ध करें तत पश्चात आसन की शुद्धी करें पूजन सामगरी को यथा स्थान रखकर रक्षादी प्रज्वलित कर अप स्वस्ती पाठ करें स्वस्ती पाठ स्वस्ती ना इंद्रू विधाश्रवारू स्वस्ती ना पूशा विश्व वेदारू स्वस्ती नस्तारक्षू स्वस्ती नो ब्रिहस्पती इसके बाद पूजन का संकल्प कर भगवान गनेशे वंग गौरी माता पार्वती का स्मरण कर पूजन करना चाहिए। इसके पश्चात हाथ में बिलवपत रेव मक्षत लेकर भगवान शिव का ध्यान करें। फिर सुगंध, इतर, अक्षत, पुश्पमाला, बिलवपत्र चढ़ाएं। अब भगवान शिव को विविद प्रकार के फल चढ़ाएं। इसके पश्चात धूप दीप जलाएं। हाथ धोकर भोले नाथ को नैवेद्य लगाएं। नैवेद्य के बाद भल, पाणनारियल, दक्षना चढ़ा कर आरती करें। जैशिवूंकारा वाली शिव आरती इसके बाद क्षमायाचना करें। इस प्रकार संक्षिप पूजन करने से ही भगवान शिव प्रसन्न होकर सारे मनोरत पूर्ण करें। घर में पूरी श्रधा के साथ साधारन पूजन भी किया जाए तो भगवान शिव प्रसन्न हो जाते हैं। करें। कर दिव औरा उन होच्छी केझे। झालना में। झाल, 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 झाल